हेलो दोस्तों, मैं सूरज कुमार आपको स्वागत करता हूँ यूट्यूब चैनल SURYA CLASSES पे। जैसे कि दोस्तों आप लोगों को पता है, डेली एट ए एम पे मेरा स्पोकन इंग्लिश का क्लास आता है दोस्तों आप लोगों के बीच। तो एक बार फिर से स्पोकन इंग्लिश की क्लास लेकर हाजिर हो चुके हैं दोस्तों आप लोगों के बीच। जैसे कि दोस्तों आपको जैसे पता है कि डेली में आपको स्पोकन इंग्लिश के कोर्स, इस कोर्स के माध्यम से दोस्तों आपको जो घर में बोलचाल के भाषा में अभी जो, अ, फ़िलहाल कुछ क्लास से दोस्तों आपको क्या जो घर में आप उपयोग करते हैं बोलने के लिए कुछ सेंटेंस या कुछ फ्रेजेस, उसको उस, उसी को दोस्तों आपके बीच हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, देने जा रहे हैं। क्यों क्यों क्योंकि यदि आप इस पे आप अपना काम कर लेते, पूरा कर लेते हैं तो आपको इसके अलावा और भी मेरा, मेरा पूरा कोर्स चलता रहेगा। और बीच बीच में जैसे आपको दे रहे हैं, ये आप घर में बोलने वाला फ्रेजेज पहले आपको दे रहे हैं, जिससे कि आप घर में बोलकर आप बोलना स्टार्ट कर दें। क्योंकि जब आप बोलना एक बार स्टार्ट कर दीजिएगा तो फिर आपको एक आदत बन जाएगा। जब आदत बन जाएगा तो नया नया सेंटेंस जो भी आएगा दोस्तों आप उसको प्रयोग करना अच्छा तरीका, अच्छा तरीका से बोलना सीख जाइएगा, आप बोलने का कोशिश भी करने लगिएगा। तो इसीलिए पहले जो घर में हम लोग बोलते हैं, जिस प्रकार के शब्द को प्रयोग करते हैं हिंदी में, तो इंग्लिश में उसको कैसे बोलेंगे, तो उसी के बारे में दोस्तों डिस्कस करें इस क्लास में। तो चलिए इस क्लास के और आगे प्रीवियस यानी पहले भी मैं इस तरह का कोई बहुत सारे क्लास दोस्तों आपको करवा चुके हैं, जो उसके आपको मालूम रेगुलर है तो आपको पता होगा कि जहाँ पे पिछले क्लास में एंड किए थे वहीं से दोस्तों आप इस क्लास में शुरुआत करेंगे। क्योंकि आपको एक क्रम बाय क्रम बाय तरह के तरीका से यदि आप पढ़ते हैं या हम आपको क्लास देते हैं दोस्तों आपको याद करने में, बोलने में भी अच्छा तरीका अच्छा लगता है। यदि एक क्रम नहीं रहता दोस्तों तो क्या होता है, आपको भी बनने में कहीं का शब्द कहीं आ जाएगा तो आपको भी अच्छा नहीं लगेगा। और एक क्रम में यदि मेरा आप ये क्लास देखते हैं तो आपको अच्छा लगता होगा कि अच्छा हाँ इस क्वेश्चन का ये जवाब होता है, इसके बाद अच्छा ये क्वेश्चन, इसके बाद इस आंसर के बाद ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसका जवाब ये होगा। तो इस प्रकार से करने में आपको भी मज़ा आएगा और आप भी कोशिश कीजिएगा कि बोलने का। और यहाँ पर तो हम दे ही रहे हैं दोस्तों। चलिए ये क्लास स्टार्ट करने से पहले इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जुड़ सके। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का ये स्पोकन क्लास। और आज के ये वो देखिए इस प्रकार से है। जैसे दोस्तों जैसे कि बोले थे प्रीवियस क्लास में, वह कैसा लड़का है और कैसी लड़की है, तो इसके लिए तो दोस्तों बता चुके थे। जैसे कोई बोलता है कि अच्छा है या ख़राब है, कुछ भी बोलता है, तो उसके सामने वाला क्या बोलते हैं, बोलते हैं क्या, क्यों बच्चों जैसे बात कर रहे हो, जैसे उस, उसके बारे में बता रहे, जैसे कि इसको इससे बातचीत हुआ है पहले, बोलता है ना जैसे वो कैसा लड़का है कैसी लड़की है, तो उसके बारे में सामने वाला जब बोलता है कि अच्छा है या ख़राब है, तो सामने वाला बोलता है उनसे कि जैसे ये बता रहा है वैसे लग रहा है कि इससे ये बात, ये बात किए है या उनसे मिले है कभी, ये बात बोलते हैं ना। तो ये इसका क्या बनेगा, क्यों बच्चों जैसे कि बात कर रहे हो, तो इसके लिए क्यों बच्चों जैसे कि बात कर रहे हो, इसी तरह बता रहे हैं कि ये अच्छा या ख़राब है। तो दोस्तों इसको क्यों इंग-, इंग्लिश में क्या बोलेंगे, क्यों बच्चों, तो मतलब क्या जैसे बात कर रहे हो दोस्तों, इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे। तो चलिए Why are you throwing tantrums like a child, क्या बोलेंगे? Why are you throwing tantrums tantrums like a child, क्या बोलेंगे दोस्तों? Why are you throwing tantrums like a child, यानी इसका मतलब हिंदी में क्या हुआ, क्यों बच्चों जैसे बात कर रहे हो। इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Why are you throwing tantrums like a child. Clear दोस्तों। नेक्स्ट सेंटेंस क्या है, अरे और तुम क्या हर वक्त फ़ोन पर टिक टिक करती रह करती रहती हो। जैसे कोई बच्चा किसी घर में हमेशा मोबाइल पे गेम वगैरह खेलते रहते हैं तो उनके घर पेरेंट्स या गार्जियन माता पिता बोलते हैं ना, और तुम क्या हर वक्त फ़ोन पर टिक टिक करती रहती हो, यानी गेम वगैरह खेलते रहते तो उसको मतलब बोलते हैं ना गुस्सा में आकर, तुम क्या और तुम क्या हर वक्त फ़ोन पे टिक टिक करती रहते हो। तो दोस्तों इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे? And what are you always doing on the phone, क्या बोलेंगे इसको इंग्लिश में? और तुम क्या हर वक्त फ़ोन पे टिक टिक करती रहती हो, इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे? And what are you always doing on the phone, and what are you always doing on the phone, क्या बोलेंगे दोस्तों? And what are you always doing on the phone, यानी और तुम हर वक्त क्या हर वक्त फ़ोन पे टिक टिक करते रहते हो, इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे? And what are you always doing on the phone. Clear दोस्तों। नेक्स्ट क्या, इसे नीचे रखो और मेरी बात सुनो। जैसे कोई काम करते रहते हो तो बोलते हैं ना, अभी ये काम बंद करना बंद करो, इसे नीचे रखो और जो हम बोल रहे हैं हमारे बात पे फोकस कीजिए करो। दोस्तों इसको कैसे बोलेंगे इंग्लिश में कि इसे नीचे रखो और मेरी बात सुनो, put it down and listen to me. क्या बोलेंगे इंग्लिश में? पुट पुट it down यानी इसे नीचे रखो एंड लिसन टू मी और मुझे मेरी बात सुनो। क्या बोलेंगे दोस्तों? इसे नीचे रखो और मेरी बात सुनो कि इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Put it down and listen to me. Put it down, इसे नीचे रखो और मेरी बात सुनो के लिए क्या होगा दोस्तों? And listen to me. Put it down and listen to me. Clear दोस्तों, यानी इसे नीचे रखो और मेरी बात सुनने के लिए क्या बोलना है? Put it down and listen to me, यानी नीचे रखो और मेरी बात सुनो। नेक्स्ट क्या है दोस्तों, लेकिन लेकिन भैया भी तो लैपटॉप पर लगा हुआ है। जैसे दोस्तों छोटे जिस बच्चों को बोल रहा है ना, तो उसको बोलते क्या, इसे नीचे रखो और मेरी बात सुनो, तो क्या बोलता है, अपने बारे में छोड़कर भैया भैया मान लो उनका बड़ा भाई है, वो लैपटॉप पे कोई वर्क कर रहे हैं, तो उन मम्मी पापा से क्या बोलते हैं, लेकिन भैया भी तो लैपटॉप पर लगा हुआ है। तो इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, but brother is also engrossed with the lap with his laptop. क्या बोलते हैं, but brother is also engro engrossed engrossed with his laptop, यानी लेकिन भैया भी तो लैपटॉप पर लगा हुआ है। इसके लिए इंग्लिश में क्या बोलना है, but brother is also engrossed with his laptop. तो उसके मम्मी पापा क्या बोलते हैं उनसे, वो लैपटॉप पर काम कर रहा है। यानी उनके बड़े भाई लैपटॉप से कोई काम कर रहे हैं तो छोटा बच्चा को मालूम नहीं रहता है, तो उसको बोलते हैं मोबाइल रखो, मोबाइल मत चलाओ। तो वो बोलते हैं भैया के बारे में देखिए भैया भी चला रहे हैं तो हम भी चलाएंगे। तो उस समय वो बोलेगा क्या, लेकिन भैया भी तो लैपटॉप पर लगा हुआ है, तो इसके लिए इंग्लिश में क्या बोलेगा, but brother is also engrossed with his laptop. तो उनके पेरेंट्स बोलते हैं वो लैपटॉप पर काम कर रहा है। तो दोस्तों वो लैपटॉप पर काम कर रहा है, इसको क्या बोलेंगे इंग्लिश में, he is working on the laptop. क्या बोलेंगे, he is working on the laptop. क्या बोलेंगे, he is working on the laptop, यानी वो, वो लैपटॉप पर काम कर रहा है। क्लियर दोस्तों, इसके लिए इंग्लिश में क्या बोलना है, he is working on the laptop. Next है दोस्तों, तुम्हारी तरह फालतू की चैटिंग नहीं कर रहा है। और उनके फ्रेंड्स वो भी बोलते हैं, उनके, उनके फ्रेंड्स क्या बोलते हैं, और तुम्हारी तरह फालतू की चैटिंग नहीं कर रहा है, वो लैपटॉप पे कुछ काम कर रहे हैं, तो तुम्हारी तरह फालतू च-, की चैटिंग नहीं कर रहा है, इसके लिए इंग्लिश में क्या बोलेंगे, he is not chatting unnecessarily like you, यानी वो तुम्हारे जैसे कोई अनावश्यक काम नहीं कर रहे हैं, यानी इसको तुम्हारी तरह फालतू की चैटिंग नहीं कर रहा है, इसके लिए इंग्लिश में क्या बोलेंगे, he is not chatting un-, un-, unnecessarily you like you, यानी he is not chatting unnecessarily like you. Clear दोस्तों। नेक्स्ट है सब के सब निकम्मे है। जैसे किसी के गार्जियंस या जो भी घर में होते कोई काम नहीं हो पाता किसी से, तो क्या बोलते हैं, सब के सब निकम्मे हैं। यानी किसी को कोई काम सौंपा गया रहता है, यदि नहीं होता है तो गुस्से में आकर कोई आदमी क्या बोलते हैं, सब के सब निकम्मे, यानी किसी से कोई काम नहीं हो रहा है। तो इसके सब के सब निकम्मे दोस्तों आपको मालूम होगा कि सबके बहुत जगह पर इस प्रकार का शब्द सुनने के लिए मिल जाता है। तो सब के सब निकम्मे है, इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, of of all of them are good for nothing. क्या बोलेंगे, all of them are good for nothing, यानी सब के सब कुछ अच्छा काम करने वाला नहीं है, सब के सब क्या है, बेकार ही है, यानी सब के सब निकम्मे है। All of them are good for nothing, all of them are good for nothing, all of them are good for nothing, इसका मतलब होता है सब के सब निकम्मे है। इसके इंग्लिश में क्या बोलेंगे, all of them are good for nothing, all, all of them are good for nothing. क्या बोलेंगे, all of them are good for nothing, यानी सब के सब क्या है, निकम्मे, इसका मतलब होता है दोस्तों। नेक्स्ट इससे आगे क्या है, इस बारे में सोच के खुद को परेशान मत करो। कोई व्यक्ति किसी चीज़, किसी बात को लेकर सोच सोच कर बार बार परेशान होते रहते हैं, तो बोलते हैं ना सामने वाले, इस बा-, इस बारे में सोच के, सोच के खुद को परेशान मत करो। यानी किसी चीज़ के बारे में कोई सोच रहा है और खुद से परेशान हो रहा है और सामने वाला बोलता है ना इस बारे में सोचो मत और खुद को ज़्यादा परेशान मत करो, तो इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, don't upset yourself by thinking about this. इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, don't upset yourself by thinking about this, यानी इस बारे में सोचकर खुद को परेशान मत करो। इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, don't upset yourself by thinking about this. क्या बोलेंगे? Don't upset yourself by thinking about this. इसका मतलब क्या होता है? इस बारे में सोच के सोच के खुद को परेशान मत करो। इंग्लिश में क्या बोलना है? Don't upset yourself by thinking about this. Clear दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं। छोटी छोटी बात में परेशान नहीं होते। और क्या बोलते हैं सामने वाले? छोटी छोटी बात को लेकर परेशान नहीं होते। तो दोस्तों छोटी छोटी बात पे परेशान नहीं होते तो हिंदी में जहाँ तहाँ हम लोग बोलते ही हैं, सुनते ही हैं, पर इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? तो चलिए जानते हैं इंग्लिश में कैसे बोलेंगे। छोटी छोटी बातें पे बात, बा, छोटी छोटे बात पे परेशान नहीं होते, इसके लिए इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Don't get upset over the little things. क्या बोलेंगे? Don't get upset over the little things. क्या बोलेंगे? Don't get upset over the little things, यानी इसका मतलब हुआ छोटी छोटी बात पे परेशान नहीं होते। नेक्स्ट क्या है दोस्तों? ड्रेस के लिए दुखी मत हो। जैसे मान लीजिए कहीं पे किसी को, कहीं पे किसी को जाना है और उसका ड्रेस साफ नहीं है और कहने के या कोई ड्रेस ख़राब है, अच्छा नहीं है, तो अपने ड्रेस को लेकर टेंशन में रहते हैं। तो सामने वाले बोलते हैं ना, ड्रेस के लिए दुखी मत हो। तो ऐसे तो जहाँ तहाँ हम भी बोलते हैं, आप भी बोलते होंगे। जैसे कहीं पे किसी को जाना और उसका कपड़ा वगैरह, ड्रेस वगैरह, यानी मान लीजिए स्कूल जाना है आपको, स्कूल का ड्रेस साफ नहीं है या भीगा हुआ है, तो आप टेंशन लेते रहते हैं, तो ड्रेस के लिए दुखी मत हो। इसके लिए इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Don't get upset about the dress. क्या बोलेंगे? Don't get upset about the dress. क्या बोलेंगे? Don't get upset about the dress. Don't get upset about the dress. इसका मतलब क्या हुआ? ड्रेस के लिए दुखी मत हो, ड्रेस के लिए दुखी मत हो। इसके लिए इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Dot don't get upset about the dress. Next क्या है दोस्तों? छोटा छोटा सा तो दाग है, यानी मान लीजिए कोई ड्रेस है उस पर कोई छोटा सा कोई मान लीजिए दाग लग गया दोस्तों, कोई चीज़ का, इंक का या कोई चीज़ का मान लीजिए दाग लग गया, तो क्या होता है? छोटा सा तो दाग है, ऐसे बोलते हैं ना, छोटा सा तो दाग है, तो इसके लिए क्या बोलेंगे? It's it is just a little stain. क्या बोलेंगे? It is just a little stain, यानी छोटा सा तो दाग है। मान लीजिए किसी को ड्रेस के लिए कोई दुखी हो रहा है, क्यों? क्योंकि उसके कपड़ा पे कोई दाग लग गया। तो दोस्तों बोलते हैं, सबसे पहले तो बोलते हैं don't get upset about the dress, यानी ड्रेस के लिए दुखी नहीं होते, मत हो। और या बोलते हैं छोटा सा दाग है, तो क्या बोलते हैं इसके लिए? छोटा सा तो दाग है। इंग्लिश में इसके लिए क्या बोलेंगे? It is just a little stain. क्या बोलेंगे? It is just a little stain, यानी इसका मतलब क्या हुआ? छोटा सा तो दाग है। इसके लिए क्या बोलेंगे? It is just it is just a little stain. Next दोस्तों, दिख भी नहीं रहा है। हम लोग क्या बोलते हैं? छोटा सा दाग है, दिख भी नहीं रहा है, तो दिख भी नहीं रहा है, इसके लिए इंग्लिश में क्या बोलेंगे?
It it is not even visible. क्या बोलेंगे? It is not even visible, यानी यह इतना छोटा सा है कि दिख भी नहीं रहा है, फिर इसके लिए टेंशन ले रहे हो। मान लीजिए दोस्तों आपको एक बड़ा सेंटेंस बनाना है तो ये तीनों को एक साथ कर दीजिए। ड्रेस के लिए दुखी मत हो, छोटा सा तो दाग है, दुखी दिख भी नहीं रहा है। दोस्तों तीनों को यदि एक साथ आपको मिला कर बनाना है तो बना सकते हैं। कैसे बोलेंगे? ड्रेस के लिए दुखी मत हो, छोटा सा तो दाग है, दिख भी नहीं रहा, इसके एक साथ बोलेंगे तो don't get don't get it get upset about the dress, it just a little stain, it's not even visual. यानी ड्रेस के लिए दुखी मत हो, छोटा सा तो दाग है, दिख भी नहीं रहा है। तो क्लियर दोस्तों, इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं इसको, इसी प्रकार से क्या कर सकते हैं सबको आप बार बार रिविजन करके याद करके दोस्तों आप जहाँ भी इस प्रकार का सेंटेंस या फ्रेजेज का ज़रूरी पड़ जा रहा है बोलने के लिए आपको, आप वहाँ पे इसका उपयोग कर सक, कर, कर सकते हैं दोस्तों, और अपना मतलब SPOKEN ENGLISH को बेहतर बना सकते हैं। दोस्तों इस क्लास को, ये पूरा क्लास को आप अच्छा से मतलब नोट कर लीजिए। नोट जैसे कि आप बताए हैं, आप इसका नोट ज़रूर तैयार कीजिएगा यदि इंग्लिश में बोलना चाह रहे हैं दोस्तों। तो यदि आप नोट नहीं बनाते तो अभी तो आपको याद हो जाएगा, पर कल कल आप मान लीजिए कोई चीज़ इसमें से भूल गए या में कोई चीज़ में कन्फ्यूजन है तो आपको नोट रहेगा तो आप उसको फिर एक बार देख कर कन्फर्म हो जाइएगा। यदि आपके पास नोट नहीं रहेगा तो आप सोचते रहेंगे कि क्या होगा, इधर उधर भटकते रहेंगे, आपका समय जाएगा, आप नहीं सीख पाएंगे या गलत सलत बोल सकते हैं। यदि आपको आपके पास यदि मान लीजिए प्रॉपर तरीका से नोट रहेगा तो आप क्या कीजिएगा, इसको आप देख कर रिविजन करके गलत को सही कर सकते हैं। जो आपका गलत कोई कहीं पे कन्फ्यूजन है तो कन्फ्यूजन दूर कर सकते हैं दोस्तों। चलिए इस क्लास को आप पूरी तरह से नोट कर लिए होंगे I hope दोस्तों। यदि इस क्लास को यदि लाइक शेयर और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए, नए स्टूडेंट है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और लाइक शेयर तो ठोक ही दीजिए दोस्तों। क्यों? क्योंकि लाइक शेयर कर दीजिए, कर देने से आपको क्या होता है, आपको अगले क्लास में दोस्तों या इस क्लास जो भी आपको देते हैं वहाँ से हमको मोटिवेशन मिलता है और आपको अच्छा से अच्छा कंटेंट तैयार करके आप लोगों के बीच में कैसा वर्ड घर में बोलते हैं, क्या इसका जवाब क्या होगा, ये सभी ढूंढ कर दोस्तों आपको हम प्रोवाइड करा रहे हैं। तो लाइक शेयर तो कर ही दीजिए और नए स्टूडेंट है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। क्यों? क्योंकि आपको SPOKEN ENGLISH का क्लास, SPOKEN ENGLISH का क्लास के माध्यम से आपको इंग्लिश में बोलना है, तो इसीलिए आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब भी मेरा SPOKEN ENGLISH का क्लास आए तो क्लास स्टार्ट होने से पहले आपके पास नोटिफिकेशन चले जाए। तो दोस्तों आज के क्लास में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।